अगर बिहार में अभी चुनाव करवा दिया जाए तो उसका जो रिजल्ट आएगा वो लालू यादव का होश उड़ा देगा। जो रिजल्ट आएगा उसमें आरजेडी से ज्यादा सीट नीतीश कुमार जीतते हुए दिख रहे हैं, यानी लालू यादव के साथ का फायदा सीधे तौर पर नीतीश को मिल रहा है और उल्टा आरजेडी पिछड़ जा रही है। अब ये जानकारी कैसे पता चली, तो हुआ क्या है कि इंडिया टीवी सीएनएक्स नाम के एक चैनल ने या एक कह ले एक संस्था ने Opinion Poll कराया है। उनके तरफ से सर्वे कराया गया है जिसमें लोगों से ये जानने की कोशिश की गई है कि वो अभी किसको वोट देना चाहते हैं या 2024 के लोकसभा चुनाव में वो किसको वोट देंगे। और इसके जो नतीजे सामने आए हैं उससे लालू यादव या तेजस्वी यादव बिल्कुल भी खुश नहीं होंगे, क्योंकि जिस फायदे के लिए, जिस फायदे को सोचकर वो नीतीश कुमार को अपने साथ लेकर आए, ये सारा चीज एकदम उसके उल्टा होता दिख रहा है। और इसके अलावा बीजेपी नीतीश और रा-, राजद के, यानी नीतीश और लालू के साथ आने के बाद भी नहीं पिछड़ रही है। बीजेपी इन लोगों से कोसों दूर आगे आगे चल रही है। अब 2024 का जो चुनाव होगा, इस Opinion Poll के मुकाबले किसको कितनी सीटें मिलेंगी और अभी लालू यादव कैसे, उनका चिंता बढ़ गया है, नीतीश कुमार कैसे आगे निकल रहे हैं, सारा चीज विस्तार से वीडियो में आगे समझाएंगे। और उससे पहले नमस्कार, Janta Junction देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। 2024 का चुनाव होने वाला है और इसको लेकर अलग-अलग जो भी संस्थाएं हैं, जो भी पॉलिटिकल संस्थाएं हैं, वो लोग अपना सर्वे करा रही हैं। ऐसे ही इंडिया टीवी सीएनएक्स नाम का एक जो संस्था है, इंडिया टीवी चैनल है, ये इन्होंने अपना पॉलिटिकल सर्वे करवाया है। उन्होंने जानने की कोशिश की है कि बिहार के लोग अभी क्या सोच रहे हैं, इनके मन में अभी किस पार्टी के लिए क्या चीज़ भरा है, किसको ये लोग वोट करना चाहते हैं या किस पार्टी के प्रति अभी बिहार के लोगों के मन में नाराजगी है। और जो नतीजे आए हैं वो एकदम चौंकाने वाला है। अभी जैसे बिहार में एकदम नैरेटिव चल रहा है या नीतीश कुमार को लेकर जो लोगों के मन में भावनाएं व्यक्त होती थी कि लगता था कि नीतीश कुमार अगर 2024 का लोकसभा चुनाव हुआ तो एक से दो सीटों पर वो सिमट जाएंगे, भले ही वो 2019 के चुनाव में उनको 16 सीटें आ गई थी, क्योंकि उस समय वो एनडीए गठबंधन में थे, वो भाजपा के साथ थे और उस समय मोदी लहर और भाजपा की लहर के चलते उनकी नैया पार लगी थी। उनको उस समय 17 सीट मिले थे और 17 में से 16 सीट जेडीयू ने जीत लिया था, क्योंकि वो एनडीए गठबंधन में थे। लेकिन अब ये सारा चीज़ एकदम उल्टा होने वाला है। उल्टा, उल्टा तो तभी हो गया था जब 2020 का विधानसभा चुनाव हुआ। बिहार में विधानसभा चुनाव होते हैं और जेडीयू एकदम पिछड़ के मात्र 43 सीटों पे आ जाती है। 125 सीटों पर बीजेपी भी चुनाव लड़ती है, 125 पर जेडीयू भी चुनाव लड़ती है। जेडीयू को मात्र 43 सीट आते हैं और बीजेपी वहां पे 74 सीट जीत लेती है, यानी दोनों के सीटों में काफी बड़ा फासला होता है। इसके अलावा नीतीश कुमार के छवि को और नुकसान पहुंचा है और इसीलिए ऐसा माना जा रहा था कि अगर लोकसभा का चुनाव हुआ भी तो नीतीश कुमार को एक से दो सीट मिलेगा, ज्यादा से ज्यादा इतना में ही सिमट जाएंगे। इसके अलावा दूसरी तरफ आरजेडी एकदम विधानसभा में सबसे बड़ी पार्टी बनकर अभी मौजूदा समय में है भी, वो बिहार की सबसे ज़्यादा सीटों वाली, सबसे ज़्यादा विधानसभा सीटों वाली पार्टी है। साथ ही जो आरजेडी के अपने कोर वोटर्स हैं, जो एमआई समीकरण है, वो आरजेडी के पक्ष में जाता है, वो कभी साथ छोड़कर नहीं जाते थे।
तो ऐसा लग रहा था कि मोदी लहर तब चलता था जब नीतीश कुमार उनके साथ होते थे, लेकिन अगर नीतीश और लालू जब दो बड़े धुरंधर बिहार के राजनीति के दो बड़े पिलर जब एक साथ आएंगे तो ये सारा समीकरण बदलेगा, एनडीए उतनी प्रभावी नहीं रहेगी और लालू नीतीश मिलकर बिहार में जो मोदी का जो जलवा है उसको फीका करने में सफल हो जाएंगे। लेकिन ऐसा होता नहीं दिख रहा है। लालू यादव ने जिस सपने को देखकर अपने तेजस्वी के भविष्य को सुधारने के लिए जिस तरह से उन्होंने नीतीश कुमार को साथ मिलाया था और सोचा होगा कि मोदी को इस बार पीछे कर दिया जाएगा या इंडिया गठबंधन I N D I A जो करके गठबंधन बन रहा है उसका जो सपना है वो सारा चीज एकदम धाराशाही होते हुए दिख रहा है। जो ताज़ा सर्वे हुआ है उसके Opinion Poll के अनुसार बीजेपी जो 2024 का लोकसभा चुनाव होने वाला है उसमें कम से कम 20 सीटें जीतती हुई दिख रही है। इसके अलावा जो बीजेपी की सहयोगी पार्टियां हैं, चिराग पासवान, उनको भी दो सीट मिल जाएगा, यानी 20 दो 22 सीट हो गए। इसके अलावा पशुपति पारस की जो पार्टी है उनको एक सीट मिल रहा है। दूसरी तरफ जीतन राम मांझी की पार्टी तक एक सीट निकालने में कामयाब हो रही है और कुल मिलाकर 24 सीट एनडीए के पक्ष में जा रहे हैं। और बचे कुचे सीटों में अगर जब आरजेडी सबसे मजबूत है, 80 सीट के साथ उनका जो विधानसभा में एक वर्चस्व है, तो आरजेडी को और लालू यादव को लग रहा होगा कि हमको सबसे ज़्यादा, क्योंकि हमारे कोर वोटर्स भी ज़्यादा हैं। लेकिन ये चीज़ एकदम गल, गलत साबित होते लग, दिख रहा है। जो उम्मीद थी उस पर पानी फिरता दिख रहा है। जेडीयू और आरजेडी को दोनों को मात्र सात सात सीटें दिख रही है और अगर अभी चुनाव करवा दिया जाए मौजूदा समय में तो यहाँ पर नीतीश कुमार ही आगे निकलते हुए दिख रहे हैं। यानी लालू के साथ का नीतीश को तो फायदा हो रहा है, लेकिन लालू यादव को नीतीश के साथ का कोई फायदा नहीं है, उल्टा नुकसान होता दिख रहा है। उनकी जो एक उम्मीद थी कि इस बार दोनों साथ रहेंगे तो सीटें बढ़ेंगी, उल्टा नुकसान हो रहा है। जेडीयू को भी सात सीटें आ रही है, सात सीटें आरजेडी को भी आ रही है। दूसरी तरफ कांग्रेस है, उसको भी दो सीटें, उसके जो पहले वो एक सीट जीती थी, एक सीट उसका और बढ़ता हुआ दिख रहा है, दो सीट उसको आती हुई दिख रही है। और इसके अलावा इन सारे चीज़ों को मिला के सात सात चौदह और कांग्रेस दो, ऐसे करके सोलह सीट महागठबंधन के पक्ष में जाता हुआ दिख रहा है। और इससे नीतीश कुमार को तो फायदा हुआ है। नीतीश कुमार की जो एक छवि खराब हुई थी या जेडीयू को लेकर जो लोगों में आक्रोश था, वो सारी चीज़ें जो एक तरह एक तरह से कहे तो उसकी भरपाई हो जा रही है। और दूसरी तरफ आरजेडी के लिए ये काफ़ी नुकसानदायक कह लें या इनका जो उम्मीद था उसके ठीक उल्टा होता हुआ दिख रहा है। यानी नीतीश कुमार को लालू के साथ का काफ़ी फायदा है और इससे लालू यादव बिल्कुल भी खुश नहीं होंगे, उनके लोगों को काफ़ी नुकसान होगा या तेजस्वी यादव और लालू यादव को भी ये इस उम्मीद नहीं होगा कि ऐसा कुछ हो। बाकी देखना है इस Opinion Poll का क्या असर होता है या Opinion Poll 2024 में एकदम परिणामों में कन्वर्ट होता है या नहीं। बाकी आपको क्या लगता है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।